हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट्स जो खासकर BHU में बीपी यानी बैचलर इन performing arts के लिए एंट्रेंस एग्जाम देना चाहते हैं, इस वीडियो में उसके application form, entrance exam, entrance test के सिलेबस, लेकिन उस वीपी में बहुत सारे अलग अलग कोर्सेस हैं उसके बारे में, साथ ही एप्लीकेशन फॉर्म, एंट्रेंस एग्जाम, उसके पैटर्न, सिलेबस के बारे में, क्या क्या टॉपिक्स, रिलेवेंट टॉपिक्स है, कहाँ से पूछे जाते हैं उसके बारे में वो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा। तो आते हैं सबसे पहले हम बीपीए पे। बीपीए में सबसे पहला जो है वो इंस्ट्रूमेंटल सितार नॉर्थ इंडियन क्लासिकल से है, जो कि इसमें जो सीट्स है वो वन ट्वेंटी है मैक्सिमम। और इस तरीके से नॉर्थ इंडियन क्लासिकल में इंस्ट्रूमेंटल फ्लूट में ये यहाँ पे सितार के लिए था, ये फ्लूट के लिए, ये वायलिन के लिए है। इस सीट्स लगभग सेम है, बट इन सभी का जो एंट्रेंस होगा वो अलग अलग होगा, क्योंकि सबका कोड देख रहे हैं अलग अलग है। इसका मतलब है कि इन सब का पेपर सेपरेट होगा, ये नहीं कि सितार वालों को कंबाइन करके फ्लूट के साथ लाया जाएगा और वायलिन के साथ, ऐसा नहीं है। इसके अलावा तबला के लिए भी ट्वेंटी सीट्स है और कथक के लिए वहाँ पे ट्वेंटी सीट्स है और bharatanatyam के लिए ट्वेंटी सीट्स है वहाँ पे। एंड इसके अलावा इंडियन क्लासिकल म्यूजिक ये भी वोकल वोकल के लिए ये ट्वेंटी सीट्स है। और हम आप, मैंने आपको कोर्स कोड बता दिया। अब इसके बाद हम आगे का देखिए, उससे पहले थोड़ा रिमाइंड करते हैं, यहाँ पे रिजर्वेशन भी है, मतलब उसी ट्वेंटी सीट्स में रिजर्वेशन भी है, fifteen percent, seven point five percent O B C S C S T के लिए और ओ बी सी के लिए सत्ताईस परसेंट आप जानते ही है, और ई डब्ल्यू एस के लिए टेन परसेंट। इसके अलावा और भी है, बट ये कि वो सीट्स के हिसाब से ही है, मतलब ऐसा नहीं कि किसी को अफेक्ट कर पाएगा, क्योंकि ये चीज़ें फिक्स होता है हर यूनिवर्सिटी में। और ऐसा नहीं किसी BHU में भी है, जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है सभी में रिजर्वेशन नाम का वैट एडेड है। इसके अलावा और भी रिजर्वेशन मिलता है, जैसे पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के स्टूडेंट्स उनको भी मिलता है, और इसके अलावा पेड सीट है, जिन्होंने स्पोर्ट्स वगैरह में अच्छा करा हो, एनसीसी का सर्टिफिकेट हो, उनको भी यहाँ पे रिजर्वेशन मिलता है। अब हम इसके बाद इसमें बात करेंगे, थोड़ा एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बता दें। देखिए एप्लीकेशन फॉर्म, एक फॉर्म अगर फिल कर दे तो उसके जो चार्जेज इनके होते हैं वो होते हैं सिक्स हंड्रेड, बट अगर आप मल्टीपल करते हैं तो आपको फोर हंड्रेड और ऐड कर जाना पड़ता। मतलब ये कि अगर दो फॉर्म करेंगे तो फोर वन थाउजेंड और अगर थर्ड करेंगे तो फोर्टीन हो जाएगा। इसका मतलब फोर हंड्रेड हर फॉर्म पर एडेड होते जा रहे हैं। अब इसके बाद हम इसमें बता दें थोड़ा सा कि इनके एंट्रेंस एग्जाम और एप्लीकेशन फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म अगले महीने आने के पूरे चांसेस है, यानी मार्च के मंथ में। और एंट्रेंस एग्जाम की बात करें तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि जून के आसपास में हो सकता है। अभी एक पेज फंसा हुआ है सी you set को लेकर, जो कि अभी तक ऑफिशियली कंफर्म तो नहीं हुआ है, आप इधर उधर जरूर सुनेंगे, लेकिन ऑफिशियली अभी कंफर्म नहीं हुआ है। ऐसे में मैं रिकमेंड करूँगा, हमारे हिसाब से जो मुझे बेस्ट लग रहा है, क्योंकि ये जो सी you set वाला मामला कभी भी उलट पुलट सकता है, मतलब कभी भी ना हो सकता है, कभी भी हाँ हो सकता है। तो ना भी होने के चांसेस और हाँ भी होने के चांसेस है। ऐसे में मैं रिकमेंड करूँगा आप BHU के जैसे तैयारी कर रहे हैं वैसे ही करिए, क्योंकि जो सी you set का सिलेबस होगा उसका बहुत कुछ पार्ट ऐसा होगा जो BHU से मैच करेगा, और BHU का बहुत कुछ बहुत सारे ऐसे सिलेबस हैं जो सी you set से मैच करेंगे। तो then I would recommend कि आप जो BHU का जैसे तैयारी कर रहे हैं बिल्कुल वैसे ही करिए। और अब आते हैं हम आपके ये आपके जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है, ये रहा टेन प्लस टू, यानी यानी कि आपका सिंपल ट्वेल्थ होना चाहिए, या तो सिंपल आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, या फिर अगर ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएट है, ग्रेजुएशन है, लेकिन उसमें बोल रहा है वोकल म्यूजिक में, या हिंद या हिंदुस्तानी ध्रुपद इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक या सितार एंड मिड, ऐसे तो इन्होंने सिंपल ये मेंशन कर रखा है कि टेन या टेन प्लस टू यानी ट्वेल्थ अगर कोई स्टूडेंट्स तो भी अप्लाई कर सकते हैं, वरना इसके अलावा ये कि और भी दिया, जैसे जो अगर मान ली बैचलर किए हुए हैं तो उनका डिप्लोमा मांगा जा रहा है, तो ये कुछ बेसिक था। इसके अलावा इन्होंने ये सारा मेंशन कर रखा है कि कहाँ कहाँ पे कौन कौन से स्कूल है, डांस के लिए कौन कौन सा स्कूल है, कहाँ पे है ये। इसके अलावा नोट्स कह रहा है any other institution of national reputed which may stand equivalent, और ऐसा कुछ है नहीं। Mandatory to as secure fifty percent marks in music practical. So इसमें जो है आपके प्रैक्टिकल भी होंगे, और उसमें मतलब प्रैक्टि फिफ्टी परसेंट जो है मेरे ख्याल से इसमें आपका थ्योरी बेस्ड है और फिफ्टी परसेंट जो है वो प्रैक्टिकल बेस्ड है, यहाँ पे साफ लिखा हुआ है। तो प्रैक्टिकल में आपको at least fifty percent marks score करना है। देखिए ओवरऑल ये है कि एटलीस्ट आपका टेंथ होना चाहिए जो टेंथ वाले बंदे हैं, और बात बाकी ये कि जो बैचलर वाले हैं उनका थोड़ा सर्टिफिकेट वगैरह होना चाहिए, या उस पेपर में मान लीजिए जिसमें देना चाहते हैं उस पेपर में वो एक पेपर होना चाहिए। बैचलर है तो बैचलर्स में मान लीजिए bharatanatyam ही करना चाहते हैं तो आपका एक डांस का कोई एक पेपर होना चाहिए, तो देन आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल, मैं ये कहना चाह रहा हूँ। और अब आते हैं आगे, और अब हम बात करते हैं आपके एग्ज़ाम पैटर्न में। देखिए जो बीपीए में मैंने आपको बताया ये रहा, और यहाँ से आपको मेंशन है, मतलब इन सभी का पेपर सबका सेपरेट होगा, अलग-अलग पेपर होगा, सितार के लिए अलग, फ्लूट के लिए अलग, वायलिन के लिए अलग, डांस कथक के लिए अलग, और bharatanatyam के लिए अलग, और वोकल के लिए अलग। अब कैसे होगा वो थोड़ा बता दें। देखिए कह रहा है there shall be one written paper, यानी एक रिटन पेपर होगा ऑफ वन ट्वेंटी मिनट्स, टू आवर्स आपको टाइम मिलेंगे ड्यूरेशन, एंड जिसमें हंड्रेड एम सी क्यू रहेंगे। अच्छा, वो जो पूछे जाएंगे in each vocal, instrumental, sitar, flutes and violin के बारे में पूछा जाएगा। तो इस अच्छा इन सभी के लिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही के लिए, इससे ये देखिए हालांकि इससे लग रहा है कि एक ही पेपर होगा, लेकिन आपको चाहे वो वायलिन के लिए देना चाहते हैं, मतलब ओवरऑल आपकी तैयारी वोकल का भी होना चाहिए, वायलिन के बारे में, फ्लूट के बारे में भी थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए। इसके अलावा डांस और कथक का dance, bharatanatyam carrying four hundred marks. अब कह रहा है the theory will test, sorry the theory test will consist section A common paper of forty M C Q, यानी एक फोर्टी एम सी क्यू के पेपर होंगे जो कि सेट ए के नाम से है। और कह रहा है डिसिपल वोकल ये ये एंड दूसरा subject specific paper of sixty marks. तो ये देखिए यही मैंने कहना चाह रहा था कि यहाँ पे जो है सब्जेक्ट बहुत अच्छी बात है। सब्जेक्ट मतलब, मतलब मान लीजिए कोई वायलिन के लिए देना चाहते हैं तो उनका सिक्सटी मार्क्स वायलिन से पूछा जाएगा, और सितार से मान लीजिए देना तो सितार का सिक्सटी मार्क्स का रहेगा, और फोर्टी मार्क्स का जो क्वेश्चन रहेगा वो आपका कॉमन रहेगा सभी के लिए।
मतलब फोर्टी पे M C Q, forty marks का एम सी क्यू सभी के लिए कॉमन रहेगा, लेकिन सिक्सटी मार्क्स के लिए जो जिस पेपर के लिए देना चाहते हैं उससे पूछा जाएगा सिक्सटी मार्क्स का। इसके अलावा ये मेंशन कर रखा है कि एटलीस्ट जो है आपका फोर्टी परसेंट मार्क्स आना चाहिए ओवरऑल। तो ये है, यही आपके हैं। कहाँ से करेंगे उन्होंने ये मेंशन कर दिया है कि एटलीस्ट क्या-क्या आपके पास नॉलेज होना चाहिए सितार के बारे में, फ्लूट्स, वायलिन, इंस्ट्रूमेंट। कोशिश करिए लास्ट ईयर के पेपर एसेस करने की, ताकि एक आपको आइडिया लग जाए। इसके एग्जाम्स वैसे ऑनलाइन ही होते हैं। और ये है कि आने वाले जो भी अपडेट आते हैं उसको लेकर अगर आप अपडेटेड रहना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा, एक बात यहाँ पे ये ऐड कर, देखिए क्वेश्चन पेपर आप अभी एसेस करने की कोशिश करिए, गूगल पे सर्च मारे जहाँ हो सकता है मिल, या फिर BHU जाकर पता करने की कोशिश करिए, क्योंकि अगर जो BHU में स्टूडेंट्स दिल लेना चाहते हैं तो या तो अगर वहाँ से पता करके क्वेश्चन पेपर अगर मेरे पास होगा तब तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि क्वेश्चन पेपर ऐसे, क्योंकि अभी अगर आप एसेस कर पाएंगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि पूछ क्या रहा है। आप एंट्रेंस से पहले पहले एकदम से आंधी की तरह जाएंगे तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि कोई भी एंट्रेंस जो होता है एक सफिशिएंट टाइम जो है वो चाहिए होता है क्वालिफाई करने के लिए, क्रैक करने के लिए, सेलेक्शन लेने के लिए। तो जब तक आप एक सफिशिएंट टाइम सही से नहीं देंगे, इतना आसानी से एंट्रेंस क्वालिफाई नहीं होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे होते हैं एंट्रेंस को पास करने के लिए। तो ये है बात। बाकी ये है कि अपडेटेड रहिए जो भी अपडेट आता है। इसके अलावा और इससे ज़्यादा रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन नहीं अभी है, जो है मैंने आपको बता दिया। इन्होंने वैसे एक बात और, कुछ बच्चे पूछेंगे एज लिमिट को लेकर, तो एज लिमिट को लेकर इन्होंने वैसे कोई रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन नहीं दी कि हाँ भाई एटलीस्ट इतना चाहिए। इन्होंने ये भी कह रखा है कि ट्वेल्थ वाले बंदे भी अप्लाई कर सकते हैं, बैचलर वाले भी स्टूडेंट्स कर सकते हैं, और पीजी जो कर रखे हैं, पीजी डिप्लोमा वो भी कर सकते हैं, सर्टिफिकेट का कोर्स है वो भी कर सकते हैं। तो जब, जब इतने सारे ऑप्शंस दे रहे हैं तो इसका मतलब है कि एज लिमिट का कोई यहाँ पे बैरियर नहीं है। ऐसे में बस ये कि आपको अपडेटेड रहना है और बस आपको जैसे तैयारी कर रहे हैं वैसे तैयारी करिए। Thank you.